आजादी के बाद से ही रूस भायत का दोस्त रहा है और जब कभी भी भायत को उसकी जरूद पड़ी उसने हमेशा भायत की मदद की लेकिन इधर वर्सों से तेजी से बदलते बैस्विक हादात के कारण इन सम्मंदों में कुछ नर्मी आ गई थी जिसे दूर करने के लिए भ भायत की परधामनती बिगत दिनों रुषिया की आत्रा पके तो पहले जैसे गर्म जोशी दिखाई थी और दोस्ती के नया आयाम तरासने की कोशिश की गई रुषिया के सेंट पीटर्स वर्क में परधामनती नेनमोटी और रुषिया के प्रसिजर्ड ब्लादिमिर पुत ल्योग के नए आयाम चुड़ें भायत के परऊ definite बर रही दोस्ती को लेकर भायत के चिंताओं को भी पुतिनने खारिश कर दिया और भायत को अपना सचा दोस्त पताया इसके बाद दोनों देशों की तरफ से इस बात का एलान किया गया कि उनके बीच अभी तक कर सबसे बड़ा स्थानी अभ्यास इसी साल किया जाएगा भारत वा रूस के सेनों के तीनों अंगों के साथ एक बड़ा स्थानी अभ्यास इंदरा 2017 के नाम से किया जाएगा रूस ने आश्वासन दिया कि वो भारत को अत्याधोनिक हत्यानों की आपूर्टी करता रहेगा और भारत के साथ शैन शाहियों को ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ाने का वार्दा भी रूस की तरफ से किया गया मालूब हो की भारत अपनी शैन जरूर्टों का अभी भी 70% रुष्या से लेता है भारत और रूस के बीच 5 समझोतों पर हस्तक्षर किये गए इसमें कुदान कुलम में रूस के सहयोग से लग रहे उर्जा प्लाट में 5 और 6 रियक्टर लगाने का समझोता भी शामिल है इससे 1000 मेगावाट बिसली का उत्पादन संभव होगा साथ ही यह भी कहा गया कि आनविक उर्जा के छित्र में सहयोग को और विस्ताद गया जाएगा मोधी और पुतिन के बीच यह समती बनी की आपसी रिस्तों को मजबूत करने के लिए 2014 में जो कार्योशना बनी थी उसे अमली की जामप पहनाया जाएगा साथ ही रूस भारत को उड्रेन के छित्र में एक महासक्ति बनाने का हर संभव परियास करेगा पी एनस नीर्स की रिपोर्ट